गोली लगने के बाद Savi पहुंचेगी हॉस्पिटल और ईशान करेगा Savi की मदद और लगाएगा सच का पता।
Subscribe and hit the bell icon to never miss another update from India Forums.
Serial Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin आप देख रहे हैं कि ईशान, Savi और ईशा एक जगह हैं, जहां पर रमाकांत जो गुंडा है जिसने Savi को पैसे देने की कोशिश की थी, वो Savi को गोली मारने आता है। दरअसल Savi को ही रास्ते से हटाना चाहते हैं अक्का साहब और ये अक्का साहब का ही प्लान है। यहाँ पर आप देखेंगे Savi को गोली लगती है, ईशान Savi की मदद करता है, उसे तुरंत हॉस्पिटल लेकर जाता है और यहाँ पर Savi की जान बच जाती है। ईशान ये सारी चीज़ों को लेकर बहुत परेशान हो गया है। उसे ये समझ में आ गया है कि Savi बिना किसी बात के उन गलतियों की सज़ा भुगत रही है जो उसने की ही नहीं है। उसे ये भी समझ में आ जाता है कि Savi ने बिल्कुल सही कहा था कि कोई गुंडा उसे पैसे देकर उसे वो केस वापस लेने की बात कर रहा था। आज Savi को जब गोली लगती है तो ईशान जहां एक तरफ परेशान हो जाता है, वहीं ईशा मैम के होश उड़ जाते हैं। उन्होंने Savi को अपनी बेटी माना है और वो उसे खोना नहीं चाहती। ऐसे में वो दोनों उसे लेकर हॉस्पिटल पहुंचते हैं।